अभी तक आपने सुना, वो अमाया के साथ चला जाता है। अयान अंजलि से बेल्टन यार, अब बाहर चले। मुझे तो लग रहा था कि तुम्हें कोई हरा नहीं सकता है। वो उसके साथ बाहर आती है। रेयान से मिलने के लिए अयान उसके पास आता है। अब आगे। कोर्ट से बाहर निकलते हुए अंजलि रेयांश को देखती है। वो उसके पास आकर कुछ कहना चाहती थी, लेकिन पता नहीं क्यों उसके कदम वहीं पर रुक गए थे। अयान रेयांश के पास आकर वो उससे बात करने लगा। वो उसकी ओर देखकर समझाते हुए बोला, तुमने अपने ऊपर इतने बड़े झूठे इल्ज़ाम को क्यों एक्सेप्ट किया? अंजलि तुम्हें इन सबसे निकालने के लिए ना जाने दिन रात कितनी मेहनत कर रही है और तुम अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने पर क्यों तुले हो? तुम्हें अपना करियर को बनाने में कितनी मेहनत लगी, उसे एक पल में क्यों बर्बाद कर रहे हो? तुम जानते हो इस झूठे इल्ज़ाम से तुम्हें सारी ज़िंदगी जेल में रहनी पड़ सकती है। वो मुस्कुराते हुए बोला, अंजलि से कह दो कि मेरा केस लड़ना छोड़ दे, मुझे सज़ा मिले या फिर मुझे सारी उम्र जेल की सलाखों के पीछे गुजारना पड़े, इन सबसे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अयान, अंजलि चाहती तो मुझसे सच बता सकती थी, तुम्हारा सच, लेकिन सिर्फ मेरी वजह से। वो चाहती ही नहीं कि मैं उसकी ज़िंदगी में वापस आऊँ। इंसान चाहे तो अपनी किस्मत बदल सकता है, लेकिन तकदीर सिर्फ उस ऊपर वालों के हाथों में होती है। मेरी लाइफ में ऐसा भी टाइम था जब मेरे पास कुछ भी नहीं था, लेकिन अंजलि का प्यार और उसका साथ था। मैंने उससे हमेशा साथ रहने का प्रॉमिस किया था, लेकिन आज मेरे पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी एक खालीपन है, अकेला हूँ। मैंने अंजलि को ये कहकर छोड़ दिया कि प्यार का क्या है, वो कभी ना कभी मिल ही जाता है, लेकिन मुझे उसके जैसा प्यार कभी नहीं मिला। मैं इतना बदकिस्मत कैसे हो गया? खैर छोड़ो, मुझे पुलिस स्टेशन जाने में देर हो रही है। वो पुलिस की जीप में बैठकर चला गया। अंजलि अयान के पास आकर उससे कहती है, क्या हुआ, तुम दोनों क्या बात कर रहे थे? अयान, मुझे इस तरह क्यों देख रहे हो? देख रहा हूँ कि तुम्हारा दिल इतना बड़ा कैसे है, तुम्हारे मन में उस इंसान के लिए इतनी हमदर्दी है तो क्यों है? क्या अब भी तुम उसे? मैं कुछ भी नहीं बताना चाहती हूँ अभी, मुझे अभी कहीं जाना है, तुम अपने घर जाओ अयान। इतना कहकर वो आगे बढ़ जाती है। अयान अपने मन में, I am sorry अंजलि, मैंने तुमसे मजाक मजाक में ही पूछ लिया था कि तुम्हें मुझ जैसे लड़के से कभी प्यार क्यों नहीं हुआ था, लेकिन मुझे जवाब मिल गया है। मेरे यहाँ रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, मैं कल शाम को चला जाऊँगा। सिर्फ तुम्हें इस केस को जीतते हुए देखना चाहता हूँ, उसके बाद तुम्हें मेरी कभी परछाई भी नज़र नहीं आएगी। इतना दूर चला जाऊँगा। I am sorry आरो, लेकिन अब मैं आपके साथ नहीं रह पाऊँगा। अंजलि फिर उसी बीच पर आकर बैठ गई थी। कोर्ट रूम में भी जो भी बातें हो रही थी वो सब याद करते हुए वो खुद ही बातें करने लगी। रेयांश, जानती हूँ मैंने तुमसे झूठ कहा है, लेकिन किस वजह से कहा ये तुम भी जानते हो। जिस दिन तुम मुझे छोड़ कर गए थे रेयांश, उस दिन से मेरी ज़िंदगी के मायने ही बदल गए। कभी सोचा नहीं थी कि मेरी ज़िंदगी यूँ पल में इस मोड़ पर आ जाएगी, जहाँ से मुझे सिर्फ अपनी मौत नज़र आ रही थी तो दूसरी तरफ ज़िंदगी। मैंने तुम्हारे बिना जीने के बारे में कभी सोचा ही नहीं था। सब कुछ बेवजह से लगने लगे। खुशियाँ, दर्द, आंसू सबके मतलब ही बदल गए थे। लेकिन मैं क्या करती, तुम्हारे बिना जीना तो सीख लिया मैंने, लेकिन तुम्हारी यादें मेरा पीछा नहीं छोड़ रही थी। अपने पापा को बचपन में ही खो दिया था। एक पिता का प्यार एक बच्चे की ज़िंदगी में क्या मायने रखते हैं ये मुझसे बेहतर कौन समझ सकता है। अपने बच्चे को कैसे बताती कि उसका पिता तो उसके बारे में कुछ जानता ही नहीं। सच कहूँ तो उस दिन मुझे एहसास हुआ कि तुम्हें कभी मुझसे प्यार था ही नहीं। अगर होता तो तुम मुझे यूँ छोड़कर कभी जाते ही नहीं। लेकिन फिर भी मैंने तुम्हारे आने का इंतज़ार किया कि कभी तो तुम्हें मेरी याद तुम्हें मेरे पास आने पर मजबूर कर देगी, लेकिन तुम नहीं आए। मैं तुम्हारे पीछे पीछे मुंबई भी आ गई। मैंने तुम्हें देखा, लेकिन तुम मेरे रेयांश नहीं बल्कि सुपर स्टार रेयांश कपूर बन चुके थे। अपनी ही दुनिया में तुम मशगूल थे। तुम्हें कभी भी मेरी याद, क्या तुम्हें ये ख्याल तक नहीं आया कि कोई तुम्हारा अपने पीछे छूट गया है। तुम्हें खुश देखकर मैंने अपने दिल को समझा लिया। हमारी कहानी को अधूरा तुमने ही छोड़ दिया। वो कहानी अब कभी पूरी नहीं हो सकती है। वो दिन और आज के दिन में बहुत अंतर है। मैंने अपने दिल से तुम्हें हमेशा के लिए निकाल दिया, लेकिन मेरी ज़िंदगी यहीं नहीं रुकी। अयान मेरी ज़िंदगी में मेरा दोस्त, मेरा हमदर्द बनकर आया, मेरे जीने की वजह बना। मेरे बच्चे की हर खुशी को उसने अपनी जिम्मेदारी समझकर निभाई। धीरे धीरे ही सही, लेकिन वो मेरे जीने की वजह बन गया है। कैसे कहूँ मैं उससे कि मैं अयान, प्लीज़ मुझे छोड़कर कभी मत जाना। मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारे साथ की ज़रूरत है। नहीं जी सकती हूँ तुम्हारे बिना। शाम हो चुकी थी, लेकिन अंजलि अपने घर वापस नहीं लौटी। आरव और विद्या जी परेशान थे क्योंकि उसका कॉल भी नहीं लग रहा था। आरव अयान को कॉल करने लगा। अगले ही पल अयान कॉल रिसीव करते हुए, हेलो आरव, हेलो अंकल, मम्मा आपके साथ हैं क्या? वो अभी तक घर नहीं आई। क्या? लेकिन वो तो कोर्ट के बाहर ही मुझसे ये कहकर चली गई थी कि वो वापस घर जा रही है। आरव अपना बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं आपकी मम्मा को लेकर आता हूँ।
वो कॉल कट करते ही खुद से कहने लगा, अंजलि घर नहीं गई तो फिर ऑफिस तो नहीं चली गई? रावी से बात करने के बाद उसे पता चला कि वो तो ऑफिस गई ही नहीं। वो फिर खुद से कहने लगा, अंजलि ऑफिस नहीं गई तो फिर गई कहाँ? उसका मोबाइल भी ऑफ आ रहा है, कहीं वो फिर से उसी जगह पर तो नहीं है। वो झट से अपने घर से बाहर निकलकर अपनी कार में बैठकर वहाँ जाने लगा जहाँ अंजलि थी। कुछ ही देर बाद उसे वो अकेली बैठी हुई मिली। वो अपनी कार को साइड में रोककर उसके पास आने लगा। अंजलि अभी भी खोई हुई सी थी, उसे कुछ पता ही नहीं चला कि कब अयान उसके बगल में आकर बैठ गया। अयान उसे रोते हुए देखकर बोला, अगर तुम्हें ऐसे ही अकेले बैठे अपने साथ ही टाइम स्पेंड करना है तो फिर घर में बता कर आती, सब तुम्हारी चिंता कर रहे हैं। वो अपने आंसू पोंछकर, तुम यहाँ कैसे? ये अच्छा है, जब भी कोई तकलीफ़ हो या फिर कोई ऐसी बात जिससे परेशान हो तो तुम बताओगी नहीं, बल्कि अकेले में रोने आ जाओगी तो मुझे समझ में नहीं आएगा तुम्हारी हालत। मैं तुम्हें तुमसे ज़्यादा जानता हूँ, तुम्हारे ये आंसू बहने का कारण भी मुझे पता है। तो बताओ अकेले बैठकर ऐसे खुद को क्यों कोस रही हो? जब तक यहाँ हूँ मुझसे शेयर कर लो अपनी बातें, जब चला जाऊँगा तो तुम तो मुझे मिस करने से रही, मुझे मिस करोगी ना? वह हैरानी से उसकी ओर देखते हुए बोली, तुम कहाँ जा रहे हो, कितने दिनों के लिए? इस बार बिना बताए गए ना तो तुम्हारा पीछा करते हुए आ जाऊंगी। पहले ये बताओ मुझे मिस करोगी ना? क्यों, तुम्हें क्या हमेशा के लिए मुझे छोड़कर जा रहे हो? इतना कहकर वो हंसने लगी। तो अयान अपने मन में बोला, मैं सच में हमेशा के लिए जा रहा हूँ अंजलि, फिर कभी वापस नहीं आऊँगा। तुम मुझे माफ़ तो कर दोगी ना? इसलिए तुम्हें बताकर भी नहीं जा रहा हूँ कि कभी वापस नहीं आऊँगा। वो उसकी ओर देखते हुए बोली, क्या हुआ, कहाँ खो गए हो तुम? वो आरो परेशान था बेचारा, तुमने किसी को बताया नहीं और यहाँ चली आई। उससे पहले बात करो, घर ही तो जा रहे हैं। अयान सच सच बताओगे अगर मैं कुछ पूछूंगी तो? वो हंसते हुए बोला, पूछो। कोर्ट के बाहर तुम रेयान से क्या बात कर रहे थे? वो उसकी ओर बिना पलक झपकाए देखने लगा। तो अंजलि उसकी ओर देखते हुए बोली, क्या तुम मुझे नहीं बताओगे? अंजलि, रेयांश चाहता है तुम उसका केस छोड़ दो। क्या? लेकिन वो ऐसा कैसे बोल सकता है? मैंने इतनी मेहनत की उसे निर्दोष साबित करने के लिए। तुम तो जानते हो ना अयान कि मैं जो केस एक बार अपने हाथ में ले लेती हूँ उसे जीत कर उसके अंजाम तक पहुँचा कर रहती हूँ। मैंने भी उससे यही कहा तो उसने कहा कि उसे अगर सारी उम्र जेल में रहनी पड़े तो भी उसे कोई अफसोस नहीं है। वो अपनी जगह से उठते हुए बोली, मैंने ये केस मिस्टर नील और मिसेस कपूर के रिक्वेस्ट करने पर लिया था, अब इसके अंजाम तक लाना है। उसके बाद उसकी और मेरी राहें अलग। मैं कभी भी उसे अपनी लाइफ में आने का कोई मौका नहीं दे सकती हूँ। सब कुछ ठीक पहले जैसा हो जाएगा। तुम तो हो ही मेरे साथ। कैसे कहूँ तुमसे कि अब पहले जैसा कुछ भी नहीं रहेगा।
अयान रेत को अपनी मुट्ठी में भरते हुए मुस्कुराकर अंजलि का नाम चिल्लाते हुए बोला, अंजलि। वो उससे बहुत ही दूरी पर बैठकर कुछ खोई खोई सी थी। अचानक से उसका चिल्लाना सुनकर वो उसकी ओर मुड़कर देखते हुए बोली, तुम उतनी दूर से मेरा नाम लेकर क्यों चिल्ला रहे हो? मैं देखना चाहता था कि तुम्हें दूर से मेरी आवाज़ सुनाई देती भी है या नहीं। क्या मतलब? तुम और तुम्हारी ये बेतुकी बातें मेरी समझ के परे हैं। आज ऐसे रेत को अपनी मुट्ठी में क्यों भरा तुमने? बस ऐसे ही मैं देखना चाहता हूँ, अगर मैं अपनी मुट्ठी को खोलता हूँ तो ये रेत बिखर कर इधर उधर चली जाती है या फिर ये पानी में जाकर मिल जाती है। वो मुट्ठी को खोलता है तो रेत की धूल पानी में मिल गिर कर मिल जाती है। वो मुस्कुराते हुए बोला, अब चले। लेकिन मुझे समझ नहीं आया तुम कहना क्या चाहते हो, बताओ भी। कुछ नहीं, आरो तुम्हारा इंतज़ार कर रहा होगा, कल कोर्ट में लास्ट हियरिंग है, उसके लिए ऑल द बेस्ट. अभी क्यों बोल रहे हो, कल तो तुम आ रहे हो ना कोर्ट में मुझे सपोर्ट करने। वो उसकी ओर देखने लगा, लेकिन बिना कुछ बोले ही वो खामोश होकर उसके साथ साथ चलने लगा। वो अंजलि की ओर देख रहा था। हवा में उड़ रहे बाल बार बार उसके चेहरे को छू रही थी। उसकी आंखें बहुत बयां कर रही थी। अयान अपने मन में, क्या तुम्हें मेरी आंखों में अपना प्यार नज़र नहीं आता है अंजलि? तुम देख कर भी क्यों अनदेखा कर रही हो? शायद मेरे जाने के बाद तुम्हें एहसास हो, मेरा प्यार समझ में आए। मैं जब तुमसे पहली बार मिला तो मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा पास्ट कैसा था, कौन बदनसीब था जिसने तुम्हें छोड़ दिया। लेकिन अब तो मैं तुमसे कुछ भी नहीं कह सकता हूँ। मैं तुम्हारी ज़िंदगी में एक दोस्त बनकर आया तो सही, लेकिन दोस्त बनकर ही नहीं रह सका। मुझे माफ़ कर देना। मेरी और तुम्हारी दोस्ती के बीच मेरा प्यार आ रहा है और मैं इस गिल्ट के साथ तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, क्योंकि मैं जब भी तुम्हें देखता हूँ तो मुझे ये लगता है कि तुम्हें मुझसे प्यार क्यों नहीं हुआ है। मेरा ये एक तरफा प्यार शायद मेरे जीने की वजह बने। उसे इतने शांत देखकर अंजलि को बहुत ही अजीब सा लगा। वो उसके सर पर हाथ रखकर छूते हुए बोली, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, मुझे क्या हुआ? कुछ तो हुआ है तुम्हें, वरना अब तक अपनी बातों को कब बोल बोल कर मुझे ज़रूर पका देते। सब ठीक है ना? कुछ हुआ है क्या? नहीं, मैं ठीक हूँ। बिल्कुल भी नहीं। जब तुम ऐसे बोलते हो ना मैं ठीक हूँ, तो मेरा शक और बढ़ जाता है कि तुम मुझसे ज़रूर कुछ छिपा रहे हो। अयान, कहीं तुम्हें किसी से प्यार तो नहीं हो गया है ना? कहीं इस वजह से तो उसके ख्यालों में खोए हो? अयान, मैं सच कह रही हूँ, बताओ ना। अंजलि, मुझे जिससे प्यार है उसे तो पता भी नहीं है, लेकिन ये बताओ जब तुम ये केस जीतोगी तो मुझे क्या दोगी? अच्छा ये बताओ कि कौन है जिससे तुम एक तरफा प्यार कर बैठे हो? मैं तुम्हें उस लड़की का साथ ज़िंदगी भर निभाने के लिए उसका साथ तुम्हें सौंप दूंगी। वो नहीं मानेगी। अच्छा, उसके बारे में कल बताता हूँ। अब सच में देर हो गई है, रात होने वाली है, अब तुम अपने केस पर कंसंट्रेट करो।
अगर वो नहीं मानी ना तो उसे अपने साथ तुम्हारे पास लेकर आऊँगी और कहूँगी कि मेरा दोस्त रेयर डायमंड है और तुम कांच सी गुड़िया, वो तुम्हें ज़िंदगी भर संभाल कर झेल सकता है। इतना बोलकर वो हंसने लगी तो अयान भी मुस्कुराते हुए उसकी ओर देखने लगा। दोनों घर आ गए थे। आरो अपनी मम्मा को देखकर अयान के गले लगकर वो बोलने लगा, thank you so much uncle, आप मेरी मम्मा को लेकर आए, लेकिन मम्मा गई कहाँ थी? आपकी मम्मा वापस तो आ गई ना? हाँ मम्मा, मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ। वो अपने पास उसे बुलाते हुए बोली, बेबी आपका होमवर्क हो गया ना? अगर नहीं तो आप स्टडी करने जाओ, मम्मा आ रही है। माँ आप भी ना बेवजह इतनी चिंता क्यों करती हैं आप? मैं कहीं नहीं गई थी, आप आराम करने जाइए, मैं कॉफ़ी बनाती हूँ। आरो उसकी बात सुनकर अपनी नानी के साथ अंदर चला गया। अंजलि किचन में आती है और कॉफ़ी बनाने लगी। तभी अयान भी उसके पीछे पीछे किचन में आता है। उसके पीछे खड़े होकर बोला, ये कुकीज़ तुमने बनाए हैं? वो उसे बिना देखे ही बोली, बोल तो ऐसे रहे हो जैसे पहली बार खा रहे हो, सारा डिब्बा तुम और आरो मिलकर खा जाते हो। मुझे ना तुम बिल्कुल बच्चे जैसे लगते हो, तुम बड़े कब हो गए अयान? ये बच्चों वाली हरकत छोड़ क्यों नहीं देते हो? इतना कहते हुए वो जैसे ही उसकी ओर मुड़ती है कि उसका पैर फिसल जाता है। वो गिरने ही वाली होती कि अयान उसे अपनी बाहों में भरते हुए उसका हाथ पकड़कर अपने सीने से लगा लेता है। अंजलि की धड़कनें तेज रफ्तार से धड़कने लगी। अयान का हाल भी कुछ इसी तरह था। आज से पहले दोनों ने इस तरह से कभी एक दूसरे के इतने करीब नहीं थे। अंजलि अपनी आंखें बंद कर लेती है। अयान मुस्कुराते हुए अपने मन में सोचते हुए, आज पहली बार तुम मेरे इतने करीब हो, तुम्हारी धड़कनों को सुन रहा हूँ, तुम्हारी सांसों को महसूस कर रहा हूँ। आज पहली बार तुम्हें मैंने अपने गले से लगाया, लेकिन तुमसे अलग क्यों नहीं हो पा रहा हूँ? प्लीज़ थोड़ी देर तक ऐसे ही रहो, प्लीज़ मुझसे अलग मत हो। तभी अचानक से वो उससे अलग होते हुए अपनी नज़रें झुकाए हुए थी। वो उससे धीरे से कहती है, अयान तुम बाहर जाकर बैठो, मैं कॉफ़ी लेकर आती हूँ। अयान उसकी बातों को सुनकर सॉरी, वो उसकी सॉरी वर्ड्स को सुनकर बोली, व्हाट सॉरी? फ्रेंडशिप में कोई सॉरी कोई थैंक यू नहीं। ये रूल तुम्हें फिर से याद दिलानी पड़ेगी मुझे। तुमने मुझे गिरने से बचाया है, उसके लिए मैं तो तुम्हें थैंक यू भी नहीं बोल सकती हूँ। अब जाओ तुम, मैं कॉफ़ी और ये कुकीज़ लेकर आ रही हूँ। वो बाहर आकर सोफे पर बैठकर टीवी देखने लगा। न्यूज़ चैनल पर रेयांश और अमाया के बारे में ही दिखाया जा रहा था। अंजलि कॉफ़ी का मग उसे देते हुए टीवी की ओर देखते हुए बोली, इतने गौर से न्यूज़ चैनल कब से देखने लगे तुम? जब से तुमने सुपर स्टार रेयांश कपूर का केस लिया है। ओ तो ये बात है, मुझे लगा तुम और न्यूज़ चैनल। वैसे क्या देख रहे हो? तुम्हारे क्लाइंट के बारे में दिखाया जा रहा है। सबके होठों पर एक ही सवाल, क्या सुपर स्टार रेयांश कपूर इनोसेंट है या फिर गिल्टी है?
वो कॉफ़ी पीते हुए बोली, वो तो जज साहब ही बताएंगे कौन गिल्टी है और कौन इनोसेंट है। आप कॉफ़ी पियो जल्दी से, मुझे बहुत ज़रूरी काम करना है, लेकिन मैं आरो के पास जा रहा हूँ। अंजलि, क्या मैं आज की रात आरो के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ, उसके साथ अपनी यादें बनाना चाहता हूँ, बहुत याद आएगी उसकी मुझे। क्या हो गया है तुम्हें, तुम सच में जा रहे हो क्या? बहुत हो कर लिया मजाक, अब काफ़ी पियो जल्दी। तुम इतने कंफ्यूजन कैरेक्टर क्यों हो, कभी कभी मुझे समझ नहीं आता है। ठीक है जाओ उसके पास, वैसे भी उसे तुम्हारी इतनी आदत हो गई है कि अब तो मुझे भी डर लगने लगा है। लेकिन एक बात की खुशी है और मैं टेंशन फ्री हूँ कि तुम ही तो हो उसके साथ। और वो उसकी बातें सुनकर आरो के कमरे में चला जाता है। वो उसे स्टडी करते हुए देखकर बोला, आरो, अयान अंकल आप आइए, तुम कुछ टेंशन में हो, किससे बात कर रहे थे? अपनी फ्रेंड मिनी से? अंकल मैं आपसे एक बात पूछूं, क्या आप हमारे साथ हमारे घर में एक साथ फैमिली बनकर नहीं रह सकते हैं, मेरे पापा बनकर? वो उसकी बातें सुनकर उसकी ओर देखते हुए बोला, चाहता तो मैं भी हूँ कि हम सब एक साथ फैमिली बनकर रहें, मैं भी आपके साथ खेलना चाहता हूँ, रहना चाहता हूँ आपके साथ, आपकी मम्मा के साथ एक स्वीट एंड हैप्पी फैमिली बनकर, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है बेटा, क्योंकि आपकी मम्मा और मैं कभी साथ नहीं रह सकते हैं। मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए, इसी में उसकी भलाई है। और आप तो हो ही मेरे चैम्प, तो बोलो मेरे जाने के बाद मुझे भूलोगे तो नहीं? वो सुनकर रोने लगा और रोते हुए उसके गले लग गया। अयान उसे चुप कराते हुए बोला, आरो आप तो गुड बॉय हो ना, तो मुझसे एक प्रॉमिस करोगे? आप हमेशा अपनी मम्मा के साथ रहना और वो जो कहें उनकी सारी बात मानना। बोलो करोगे ना ऐसा? यस, लेकिन आप मत जाओ ना अंकल, आप मेरे पापा नहीं बनना चाहते हो तो मैं आपको कभी भी नहीं कुछ कहूँगा, लेकिन आप ऐसे छोड़कर मत जाओ। रात के ग्यारह बजे के लगभग अयान आरो के साथ लेटा हुआ था, लेकिन उसकी आंखों से नींद गायब थी। वो बाहर आकर देखता है अंजलि के रूम की लाइट अभी भी ऑन है, इसका मतलब वो अब भी अपने काम में बिजी है। वो उसके रूम के बाहर नॉक करने लगा। वो उसकी ओर देखते हुए, तुम ऐसे अंदर आओ, क्या हुआ, नींद नहीं आ रही है क्या? तुम्हें कैसे पता? मुझे पता है क्योंकि मुझे सब कुछ पता होता है। बैठो भी, ये देखो मुझे सारे एविडेंस रावी ने सेंड किए हैं, ये सीसीटीवी फुटेज होटल रूम के बाहर की है। हाँ तुम कुछ बोल रहे थे ना? नहीं बस ऐसे ही, मुझे नींद नहीं आ रही थी इसलिए आ गया। अंजलि मुझे तुमसे कुछ कहना है। अभी नहीं अयान, बहुत रात हो गई है, मुझे नींद आ रही है, गुड नाइट। Good night. अयान उसके रूम से बाहर आकर आरो के रूम में आ जाता है। रात बीत चुकी थी। अंजलि अपने बेटे के रूम में उसे जगाने जाती है, लेकिन उसे बेड पर अकेला सोए हुए देखकर वो उसके पास आते ही बोली, ये अयान इतनी सुबह चला गया, वो भी मुझे बताए बिना, उसे तो मुझसे बात करनी थी ना। तो फिर आजकल ये कुछ अलग सा बिहेव क्यों कर रहा है? आज कोर्ट के बाहर उससे मिलकर उसे सब कुछ बता दूंगी और अपने दिल की बात भी, क्योंकि अब कुछ भी हो मैं कैसे छिपा सकती हूँ अपनी फीलिंग, या फिर उससे जानने की कोशिश करूँगी कि उसके दिल में मेरे लिए कोई फीलिंग है भी या नहीं। ये सारी बातें करते हुए वो आरव को जगाने लगी। वो बेड से उठकर सीधे अंजलि की गोद में बैठ जाता है और मुस्कुराते हुए, गुड मॉर्निंग मम्मा, गुड मॉर्निंग बेबी, अब जल्दी से रेडी हो जाओ, मुझे कोर्ट भी जाना है, आप नानी के साथ यहीं रहना, आज देर नहीं होगी, मैं टाइम पर घर आ जाऊंगी, उसके बाद आप जहाँ कहोगे मैं आपको लेकर जाऊंगी, आपको जो कुछ भी चाहिए सब कुछ मिलेगा, प्रॉमिस? हाँ प्रॉमिस तो बोलो क्या चाहिए? आप पहले जाओ, उसके बाद आपके वापस आने के बाद बताऊंगा। गुड बाय, मैं तैयार होने जा रही हूँ। इतना कहकर वो अपने रूम में तैयार होने चली जाती। कुछ देर बाद वो बाहर आकर अपनी माँ की ओर देखते हुए बोली, माँ मैं कोर्ट जा रही हूँ। अंजलि तुम मेरे पास पाँच मिनट के लिए बैठकर बातें तो कर सकती हो ना। वो उनकी बातों को सुनकर थोड़ी सी इमोशनल होते हुए अपने मन में, आज ऐसा भी क्या हो गया है जो मेरी माँ मुझसे बात करने के लिए पाँच मिनट का वक्त मांग रही है। मुझसे हम एक ही घर में रहते हैं, उसके बावजूद भी मैं कभी भी बैठकर उनसे जी भर कर बात भी नहीं कर सकी। वो उनके पास बैठते बोली, मैं पाँच मिनट क्या आपके पास ही तो हूँ, आप बोलो क्या बात बतानी है मुझे। वो उसकी ओर देखते हुए बोली, क्या तुम सारी उम्र अकेले ही गुजारनी है? कभी तो अपने बारे में सोचो, मैं आज हूँ कल नहीं, मैं तो हमेशा तुम्हारे पास नहीं रहने वाली हूँ ना। क्या तुम मेरी ये बात नहीं मान सकती हो? आरव को देखो, उसे भी एक पिता की ज़रूरत है। माँ आप ऐसा क्यों बोल रही हैं, आप मुझे छोड़कर कहाँ जाएंगी? और वैसे भी अयान तो है ना। अच्छा माँ, मुझे देर हो जाएगी कोर्ट जाने में, शाम को आकर बात करती हूँ। वो अपनी माँ और अपने बेटे को बाय बोलकर रावी के साथ वहाँ से कोर्ट के लिए निकल पड़ी। इधर शांति भवन में मिस्टर कपूर नील से, नील आज तो सुनवाई है ना, तुम्हारी बात हुई है मिस दीक्षित से? हाँ अंकल, वो कोर्ट पहुँचने वाली है, आज लास्ट हियरिंग है ना, कोर्ट के बाहर कुछ ज़्यादा ही भीड़ होने वाली है, अब चलते हैं। ओके माँ, सुनंदा मैं रेयांश को लेकर आऊँगा आज, आप लोग चिंता मत कीजिए। जीत आज तुम ऑफिस चले जाओ, माही के साथ मैं नहीं आ सकता हूँ। ठीक है डैड। सब लोग कोर्ट पहुँच चुके थे। विक्रम सारे रिपोर्ट्स के सवालों का जवाब दे रहा था। तभी अंजलि को आते हुए देखकर वो उन सभी से, एक्सक्यूज़ मी, इतना कहकर वो अंजलि के पास आते हुए, हेलो अंजलि, हाय विक्रम, कैसे हो? आज तुम्हारे साथ तुम्हारा पार्टनर नहीं आया, उसे ही ना तुम डेट कर रही हो ना आजकल? वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन तुम ऐसे क्यों पूछ रहे हो? लाइफ में पहली बार तुम्हें सही इंसान के साथ देखा है, लेकिन विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम अब भी उसे दोस्त समझती हो और वो तुम्हें दोस्त से ज़्यादा, उसकी आंखों में मुझे साफ साफ प्यार नज़र आता है, लेकिन वो आया क्यों नहीं?
मुझे भी उसने कुछ नहीं बताया। अब कोर्ट रूम में चलें। वैसे तुम्हारी क्लाइंट ने तुम्हें बताया नहीं अपने बारे में? बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है तुम्हारी क्लाइंट। वो बिना कुछ बोले ही आगे बढ़कर कोर्ट रूम में चला जाता है। उधर रावी के हाथों में एक इन्वेलप था। वो उसे इस ओर आते हुए देखकर बोली, ये कैसा इन्वेलप है? ये आपका ही है, अयान सर ने मुझे दिया था आपको देने के लिए, और वो चले गए। क्या वो यहाँ आकर भी मुझसे मिला नहीं? अच्छा ठीक है, मैं इसे रख लेती हूँ, अभी मुझे अंदर जाना चाहिए। अंजलि के पीछे पीछे रावी उसके साथ कोर्ट में आती है। वो देखती है अमाया विक्रम से कुछ बात कर रही थी, उसे आता हुआ देख वहाँ से चली जाती है। तभी नील और मिस्टर कपूर अंजलि को देखते हुए बैठ जाते हैं। विक्रम अंजलि को देखकर मुस्कुरा रहा था। तभी रेयांश पुलिस इंस्पेक्टर के साथ आकर वो विटनेस बॉक्स में खड़ा हो जाता है। जज साहब आते ही कोर्ट की कार्रवाई शुरू करने को कहते हैं। विक्रम खड़े होकर रेयांश की ओर देखते हुए बोला, माय लॉर्ड, मैंने पिछली बार ही कहा था रेयांश कपूर जो दिखने में इतने इत, इनोसेंट हैं, असल में ये झूठ का नकाब पहने ऐसे इंसान बनने का दिखावा करते हैं जिससे सारे लोगों को यही लगता है कि इन्होंने कुछ किया ही नहीं है। लेकिन ऐसे लोग कानून की नज़रों से बच नहीं सकते हैं। मेरी क्लाइंट को अकेला पाकर उनके साथ रेप किया और इस इल्ज़ाम से बचने के लिए उन्होंने सारे मीडिया वालों के सामने और कोर्ट में भी ये कहा कि उन्हें कुछ भी याद नहीं। ये झूठ बोल रहे हैं माय लॉर्ड, ऐसे बहसी दरिंदे को सज़ा मिलनी चाहिए ताकि कोई और ऐसी घटिया हरकत ना करे। ये सारी बातें सुनकर अंजलि अपनी जगह से उठकर मुस्कुराते हुए बोली, मिस्टर विक्रम, आपकी क्लाइंट से मैं कुछ बातें करना चाहती हूँ। मैं देखना चाहती हूँ कि क्या उनके साथ सच में मिस्टर रेयांश ने रेप किया। जज साहब, मैं मिस अमाया राय को विटनेस बॉक्स में बुलाकर उनसे पूछताछ करना चाहती हूँ। तभी विक्रम उन्हें रोकते हुए बोले, माय लॉर्ड, मेरे क्लाइंट के साथ पहले ही पूछताछ कर लिया गया है, अब और क्या पूछना चाहती है मिस दीक्षित? जज साहब अंजलि की बात को सुनकर अमाया को विटनेस बॉक्स में आने की ऑर्डर देते हैं। अमाया विटनेस बॉक्स में आती है। अंजलि मुस्कुराते हुए, मिस अमाया, मैं जानना चाहती हूँ क्या रेयान से पहले भी आप किसी को डेट कर रही थी? नहीं। हाँ वो, लेकिन मेरा ब्रेकअप हो गया था, अब मेरा उसके साथ कोई रिलेशन नहीं है। तो फिर क्या आप मुझे बता सकती हैं कि होटल रूम में जब आप रेयान से सॉरी बोलने गई थी, ठीक उसके पाँच मिनट बाद जो वेटर आपके लिए और मिस्टर रेयांश के लिए ड्रिंक लेकर आया था, उसे कैसे पता कि रूम में दो लोग हैं? आप मुझे बता सकती हैं? इस बात को सुनकर अमाया के पसीने छूटने लगे। उसका चेहरा साफ साफ बता रहा था कि उसका झूठ पकड़ा गया। वो चुप हो जाती है। तो अंजलि उसकी ओर देखते हुए, आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है जबकि यहाँ एसी भी चल रहा है? वो मुझे नहीं पता, हो सकता है उसने मुझे रेयांश के रूम में जाते हुए देख लिया हो। अच्छा, तो फिर इस ग्लास को पहचानती हैं आप? इस एक गिलास को मैंने फॉरेंसिक जांच के लिए भेजा था तो मुझे पता चला कि इस गिलास के ड्रिंक में कुछ नशीली दवाइयों को मिलाया गया था, जिसे अगर कोई व्यक्ति पी ले तो उसे कुछ भी याद नहीं रहता है। मेरे पास इसकी रिपोर्ट भी है। वो उस रिपोर्ट को जज साहब को देती है और मुस्कुराते हुए विक्रम से कहती है, मिस्टर विक्रम, ऐसे बहुत सारे एविडेंस हैं मेरे पास जिससे ये साबित होता है कि मेरे क्लाइंट मिस्टर रेयांश इनोसेंट हैं, उन्होंने कुछ भी नहीं किया है, बल्कि मिस अमाया ने अपने रेप का झूठा तमाशा किया भरी पार्टी में ये दिखाने के लिए कि ये बहुत ही बेचारी है, इनके साथ जोर ज़बरदस्ती करके रेप किया गया है, जबकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। वो रोते हुए चिल्लाते हुए बोली, ये सब झूठ है, रेयांश ने मेरे साथ ज़बरदस्ती की है, आपको मेरी बातों पर यकीन क्यों नहीं हो रहा है? उसे इतने पैनिक होते हुए देखकर अंजलि उसे और भड़काते हुए बोली, मिस राय, आप मेरे क्लाइंट पर झूठा इल्ज़ाम लगा रही हैं। सच वो नहीं जो आप कह रही हैं, सच वो है जो ये एविडेंस है। अगर मैं झूठ बोल रही हूँ तो आपके रेयांश के रूम में गए आधे घंटे के बाद ही आपने क्यों चिल्लाया? आप चाहती तो उसके रूम में जब उसने आपके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तब चिल्लाती, यूँ आधे घंटे बाद नहीं। आप उसके कमरे में आधे घंटे तक क्या कर रही थी? ये सीसीटीवी फुटेज गलत है? ये रेयांश की ड्रिंक्स ग्लास जिसे आपने गलती से उसी टेबल पर छोड़ दिया था, या फिर आपका और उस वेटर का रिलेशनशिप है? विक्रम अमाया की ओर देखते हुए वो जज साहब से कहने लगा, माय लॉर्ड, मिस दीक्षित मेरे क्लाइंट को। वो बोल ही रहा था कि अंजलि मुस्कुराते हुए बोली, अब आप अपने क्लाइंट को नहीं बचा सकते हैं मिस्टर विक्रम, ये झूठ बोल रही है। मेरे पास इनके खिलाफ और भी एविडेंस है जिन्हें कोई भी जुठला नहीं सकता है। मिस अमाया राय का मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट जिनमें क्लियर लिखा है कि अमाया के साथ कोई रेप नहीं हुआ है। इस मेडिकल रिपोर्ट को जज साहब देखते हैं तो उनकी बातों को सुनकर अमाया अपना सर झुका लेती है और रोने लगती है। तभी अंजलि अमाया की ओर देखते हुए बोली, मैं सही कह रही हूँ ना मिस अमाया, आपने मेरे क्लाइंट पर ये इतना बड़ा झूठा इल्ज़ाम क्यों लगाया? आखिर क्या दुश्मनी थी आपकी इनके साथ? वो रोते हुए जज साहब को देखते हुए, जज साहब, मैंने जानबूझकर रेयांश पर यह इल्ज़ाम लगाया ताकि इसे सज़ा हो और इसकी लाइफ बर्बाद हो जाए, इसका कैरियर ख़त्म हो जाए, इसके फैंस इससे नफरत करने लगें, तब इसे समझ में आएगा कि किसी के दिल तोड़ने की सज़ा क्या होती है। मैंने तो इससे सच्चे दिल से चाहा, लेकिन इसने मुझे इनकार कर दिया और जब मैंने इससे अपने प्यार का इजहार किया तो इसने मुझे वहाँ से जलील करके निकाल दिया। तो मैंने इससे बदला लेने के लिए ये सब किया, जिससे मेरी हेल्प मेरे बॉयफ्रेंड ने की। I am sorry.
उसकी बातें सुनकर अंजलि उसकी ओर देखते हुए बोली, मिस अमाया, आपने बिना कुछ सोचे, बिना कुछ समझे इतना बड़ा घिनौना झूठा इल्ज़ाम मिस्टर रेयांश कपूर पर लगा दिया, लेकिन इनकी ओर देखिए, क्या इन्होंने कभी भी आपके साथ बदतमीजी की? जज साहब, ज़रूरी नहीं है कि एक लड़की ही इन सब चीज़ों का शिकार होती है, कभी-कभी लड़के भी इन सब चीज़ों के शिकार होते हैं, लेकिन जब कोई लड़की चीखती चिल्लाती है तो सबको लगता है कि उसके साथ मोलेस्ट किया गया है। कभी लड़के भी मोलेस्टेशन के शिकार हो जाते हैं, उनके इनोसेंट का भी कितने लोग फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। मेरे क्लाइंट चाहते तो इन पर मानहानि का केस दर्ज करा सकते हैं। जज साहब अंजलि की बातों को सुनकर अपना फैसला सुनाते हुए रेयांश को सारे केस से बाइज्जत बरी करते हुए रिहा कर देते हैं और अमाया वहाँ से बिना किसी से मिले कुछ बोले ही सीधे चली जाती है। सबके जाने के बाद रावी अंजलि के पास आते हुए बोली, मैम कांग्रेस, आप फिर से ये केस जीत गई। अयान सर होते तो कितने खुश होते। तभी मिस्टर कपूर अपने बेटे से मिलकर उसके साथ अंजलि से मिलने आते हैं, लेकिन तब तक अंजलि विक्रम और रावी से बात करते हुए बाहर चली गई थी। अंजलि कोर्ट में जज साहब और बाकी सबके सामने ऐसा कुछ बोलती है जिससे सब उसकी तारीफ करने पर मजबूर हो जाते हैं। अंजलि एक एक की बातें कहीं ना कहीं सच बयां कर रही थी। उसकी बातों को सुनकर रेयांश उसकी ओर देखते हुए अपने पास्ट में खो गया था। पाँच साल पहले फ्लैशबैक, लवली कैफ़े नाम का बड़ा सा आलीशान रेस्टोरेंट जिसमें ज़्यादातर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड अपने डेट के लिए आते थे। रेयांश और अंजलि आज पहली एक दूसरे से कॉलेज से बाहर मिले थे। रेयांश रेस्टोरेंट में बैठकर उसके आने का इंतज़ार कर रहा था। तभी उसे अंजलि आते हुए दिखाई देती है। वो अंदर आकर स्माइल करते हुए, hello Reyansh, how are you? Hi, I am good, and you? वो धीरे से मीठी आवाज़ में, या I am fine. वो इधर उधर देख ही रही होती कि रेयांश अपने घुटनों के बल बैठकर अपने हाथों में रेड रोज उसे देते हुए बोला, will you be my girlfriend? ये सुनते हुए स्माइल करते हुए उसे देखने लगती है। तभी वहाँ और सारे कपल अंजलि को फोर्स करते हुए एक साथ बोले, सेज यस। अंजलि हंसते हुए बोली, व्हाट इज़ दिस? इतना प्यार करते हो मुझसे तो फिर पहले मुझसे कहा क्यों नहीं? मैं तो हमेशा से तुमसे बात करने की बहाने ढूंढती रहती थी। आई डोंट बिलीव कि ऐसा दिन मेरी लाइफ में आएगा। इस कॉलेज का सबसे कूल बॉय मुझे प्रपोज कर रहा है, वो भी इतने लोगों के सामने। I am surprised. अंजलि उसके हाथों से रोज़ लेकर हाँ कहती है और उसके गले लग जाती है। प्रेजेंट। तभी जज साहब अपना फैसला सुनाकर जा चुके थे। अमाया भी सबकी नज़रों से बचकर आगे बढ़कर चली गई।
अंजलि विक्रम से बातें करते हुए साथ में बाहर आई थी कि मिस्टर कपूर, नील और रेयांश उनके पास आकर, thank you so much miss Dikshit, मुझे पूरा यकीन था कि आप मेरे बेटे को बेगुनाह साबित करके रहेंगी। मैंने आपसे कमिटमेंट भी की थी सर कि आपका बेटा अगर बेकसूर है तो मैं किसी भी हाल में सज़ा होने नहीं दूंगी। अब मेरा काम हो गया। मैंने अपने बेटे से भी प्रॉमिस किया था कि आज ये केस को जीत कर ही घर वापस आऊँगी। उसकी विश जो पूरी करनी है मुझे। अब मुझे देर हो जाएगी जाने में। थैंक यू, आपसे मिलकर खुशी हुई। वो जाने लगी। उसके चेहरा साफ साफ बता रहा था कि आज वो कितनी खुश है। वो आगे बढ़कर अपने कार के पास आ ही रही थी कि पीछे से रेयांश आवाज़ देते हुए बोला, लिसन अंजलि, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। उसके कदम एकाएक उसकी आवाज़ को सुनकर रुक जाते हैं। वो पीछे मुड़कर उसे देखती है जैसे कोई किसी अजनबी को देखता है। वो उसे देखकर ही समझ गया था कि शायद अब अंजलि को उससे कोई मतलब ही नहीं रहा है। उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि अभी जो उसके सामने उससे बात करने की कोशिश कर रहा है वो उसका कभी अपना था। अंजलि उसकी ओर देखते हुए, आपको मुझसे कुछ कहना है मिस्टर कपूर? नहीं, बस मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। अगर तुम मेरे सवालों का जवाब देना चाहती हो तो। वैसे तुम्हारा कोई हक नहीं है कि मुझसे कोई सवाल करो, लेकिन फिर जो पूछना चाहते हो मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगी, तो पूछो। अंजलि, तुमने मुझसे झूठ क्यों कहा कि तुम्हारी और अयान की शादी हो चुकी है? तुमने उससे शादी कभी की ही नहीं, क्यों? क्यों का कोई जवाब नहीं होता है मिस्टर कपूर। टाइम के साथ मैंने खुद को ढाल लिया है। मेरे बेटे के लिए हम काफ़ी हैं, किसी और की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। फिर भी तुमने पूछा है तो मैं बता देती हूँ। तुम्हें याद है वो रात जब सारे फ्रेंड एक साथ रिसोर्ट गए थे? वहाँ पर ना जाने कितने सारे पल एक साथ बिताए थे। वो उन सारे लम्हों को याद करते हुए मुस्कुराते हुए बोला, हाँ याद आ गया, कितने हसीन पल बीते थे। ये सुनते ही उसके आंखों में आंसू आ गए थे। वो फिर भी खुद को संभालते हुए बोली, तुम्हें मेरे याद दिलाने पर सब कुछ याद आया, लेकिन उस रात हमारे बीच जो कुछ भी हुआ वो तो तुम भूल ही गए होगे। तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था तुम्हारा साथ कभी छोड़कर नहीं जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, तुमसे दूर रह ही नहीं सकता हूँ। लेकिन तुमने अपना प्रॉमिस तोड़ दिया रेयांश। मैं बाबरी सी होकर तुमसे मिलने आ रही थी, तुम्हें गुड न्यूज़ सुनाने, लेकिन तुमने मुझे एकदम से अपनी न्यूज़ सुनाकर शॉक्ड कर दिया। मेरे पैरों तले ज़मीन खिसक गई, तुम चले गए। एक बार भी मुड़कर नहीं देखा तुमने मैं किस हाल में हूँ। तुमने एक बार भी ये तक जानने की कोशिश नहीं कि मैं जिंदा हुई हूँ भी या नहीं, अगर जिंदा हूँ तो किस हाल में हूँ। हमारे ब्रेकअप के बाद मैं तो जैसे टूट गई थी, लेकिन मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी जगह किसी और ने ले ली। मैं आज भी तुम्हारे साथ बिताए हुए उस लम्हों को सोचकर मुस्कुराती हूँ और अपने बच्चे की ओर देखती हूँ। अगर वो ना होता तो शायद मैं होती ही ना। तुम मेरी लाइफ से कब के जा चुके थे।
और मैंने ये कहकर तुम्हें भुलाकर माफ़ कर दिया कि तुम मेरे लिए शायद मेरा पहला और आखिरी प्यार थे ही नहीं। ये मुझे तब रियलाइज़ हुआ जब अयान मेरी ज़िंदगी में आया और उसने मुझसे कहा कि जो तुम्हारा है ही नहीं उसे याद करके रोने से क्या मिलेगा, उसे जाना था वो चला गया। अब तुम अपनी लाइफ में मूव ऑन करो और अपनी लाइफ को एंजॉय करो। I am sorry, लेकिन अब और कुछ नहीं बोलना चाहती हूँ, मुझे देर हो रही है। रेयांश समझ चुका था जिस तरह वो उसे छोड़कर गया, आज उसी तरह अंजलि भी उसे छोड़कर जा रही है। कल उसके पास भी उसे छोड़ जाने की वजह थी, आज अंजलि के पास उसके सवालों के जवाब शायद उसे मिल गया था। फिर भी वो कहता है, तुमने मेरे बिना जीना आखिर सीख ही लिया अंजलि। मुझे खुशी है कि मैं तुमसे दोबारा मिला। तुम्हें कामयाब देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। क्या हम फ्रेंड्स बन सकते हैं? नेवर, क्योंकि मुझे किसी की आदत बहुत जल्दी हो जाती है, फिर छूटना बहुत तकलीफ़ भी होती है। तुम्हारी मंजिल तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, पीछे मीडिया वाले तुमसे सवाल करने वा, आने वाले हैं। वो जाने लगती है तो वो उसे रोकते हुए बोला, अंजलि प्लीज़ मेरी बात सुन लो, मुझसे रूठ कर मत जाओ। रेयांश प्लीज़ ऐसे पैनिक होकर मुझसे बात मत करो, मैं कभी भी तुम्हारी लाइफ में नहीं आ सकती हूँ। ऐसे जिद तो मत करो क्योंकि अब इससे कोई फ़ायदा नहीं है। कभी तुमने मुझसे वादा किया था कि कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगी, लेकिन वो सब कुछ ख़त्म हो चुका है। मैं कभी उस रेयांश की थी, लेकिन आज जो सुपर स्टार रेयांश मेरे सामने है उसे मैं नहीं जानती हूँ और जानना भी नहीं चाहती हूँ। अब प्लीज़ मेरा नाम लेकर मत पुकारना। Good bye. अंजलि अपनी कार में बैठकर जाने लगती है। उसकी आंखों में आंसू थे तो रेयांश भी रो पड़ा, क्योंकि आज पहली बार उसे समझ में आया कि उसने सच में अपना सच्चा प्यार खो दिया। उसे रह रहकर अंजलि की वो बीती बातें याद आ रही थी जो उसने कहा था, तुम जाना चाहते हो तो चले जाओ, लेकिन तुम्हें कभी सच्चा प्यार नहीं मिलेगा। इस बात को याद करते हुए वो वहीं घुटने के बल बैठकर रोने लगा। तभी उसके शोल्डर पर नील हाथ रखते हुए बोला, जो हमारी लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं ना रेयांश, उसके जाने के बाद ही हमें उसकी अहमियत पता चलती है। तुमने खुद उसे अपनी लाइफ से निकाल चुके थे, तो आज ये आंसू क्यों? दिल में दबी हुई मोहब्बत फिर से जाग उठी। संभालो खुद को और चलो, तुम्हारे डैड तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। लाइफ कभी-कभी हमें ऐसे हालातों से और ऐसे लोगों से सामना करवाती है जिससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। कभी खुद को आजमाने का इंतज़ार रहता है, वो वक्त आता तो है लेकिन ऐसे बीत जाता है जैसे वो पल अब दोबारा आएगा ही नहीं। अंजलि अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ चुकी थी। वो दोबारा से उस इंसान पर भरोसा नहीं करना चाहती थी जिसने उसे एक बार बिना वजह छोड़कर चला गया। फिर कैसे यकीन हो उस पर कि वो दोबारा छोड़कर नहीं जाएगा। गारंटी तो किसी भी चीज़ की नहीं होती है, ये तो फिर भी वादे हैं जो अक्सर हमसे करते हैं वही तोड़ देते हैं। ये मुलाकात भरी मोहब्बत, प्यार, इंतज़ार, फिर इजहार, फिर एक वक्त आता है जब जो सबसे ज़रूरी होता है, एक दूसरे के साथ रहकर सारी उम्र उससे जो वादा किया था वो पूरी करना, पूरी शिद्दत के साथ, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो सपने तो देख लेते हैं, लेकिन कभी उनकी मजबूरी उन्हें इन सबसे दूर कर देती है, तो कभी वो खुद उनसे दूर हो जाते हैं। आज सालों बाद जब मैंने उसे देखा तो मुझे ऐसा लगा जैसे रेगिस्तान में बारिश की बूंदें बरस पड़ी हैं और वो सूखी और प्यासी धरती की प्यास बुझ चुकी है। लेकिन जब मैंने तुम्हें अयान के साथ देखा तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे बारिश होने वाली है, लेकिन बादल छट चुके हैं, उसे बरसने से रोक दिया है। जब मुझे पता चला कि तुमने अभी तक शादी नहीं की तो मेरा मन किया कि तुम्हें अपने गले से लगाऊं, तुम्हें अपने दिल का हाल बयां करूं, तुम्हारी सारी शिकायतें सुनूं, तुम्हारी नाराज़गी दूर करूं, तुम्हारे कड़वे बोल को सुनकर अपने अंदर समेट लूं। लेकिन अब शायद ऐसा कभी नहीं होगा। अब शायद तुम कभी भी मेरे पास नहीं आओगे। अब तुम कभी भी मुझे देखना नहीं चाहती हो। ये मेरी सज़ा है तो मुझे खुशी है। वो घुटनों के बल बैठकर रोने लगा। नील उसकी ओर अंजलि की सारी बातें सुन चुका था। उसके कंधे पर अपना हाथ रखते हुए बोला, ये किस्मत की बात है। जब वो तेरी ज़िंदगी में थी तूने उसकी कदर नहीं की। आज उसे खोने के बाद तुझे उसकी अहमियत का पता चला। तुम्हारे डैड तुझे बुला रहे हैं, मीडिया वाले तुमसे कुछ पूछना चाहते हैं, चलो। हाँ तुम जाओ, मैं आ रहा हूँ। तुम ठीक हो ना? क्या फ़र्क पड़ता है, वो खुश है तो मैं भी खुश हूँ। काश मैं उसे खोने से पहले उसकी कीमत जान पाता तो आज मैं अपने बच्चे और अंजलि के साथ होता। किस हक से अपने बच्चे से मिलूँ मैं? कैसे कहूँ कि मैं उसका डैड हूँ? इतने सालों तक मुझे पता ना था, आज यूँ अचानक से मुझसे नहीं होगा, लेकिन एक बार अपने बच्चे से ज़रूर मिलना चाहता हूँ, उसे देखना चाहता हूँ। इधर टीवी पर न्यूज़ चैनल पर इस केस के बारे में ही बताया जा रहा था। मिस अंजलि दीक्षित ने सुपर स्टार रेयांश कपूर को निर्दोष साबित करके उन्हें इस केस से बरी कराया। विद्या जी अपने नाती आरव और घर के सर्वेंट निम्मी के साथ टीवी देख रही थी। आरव उन दोनों की ओर देखते हुए बोला, आई नाउ मम्मा ही जीतेगी। मैंने उनसे कहा भी था कि वो हमेशा राइट होती हैं। उसकी बात सुनकर सबके होठों पे मुस्कान आ जाती है। अंजलि अपनी कार की रोड के साइड में रोककर अयान को कॉल लगाने लगी, लेकिन तभी उसे याद आता है कि रावी ने उसे इनवेलोप दिया था। वो उसे निकालती है तो उसमें लेटर था। वो लेटर को पढ़ने लगी। डियर अंजलि, सॉरी, जानता हूँ तुम्हारा साथ छोड़कर जा रहा हूँ मैं हमेशा के लिए, लेकिन अगर तुम्हें बताता कि मैं हमेशा के लिए मॉम एंड डैड के पास जा रहा हूँ तो तुम जाने नहीं देती। तुमसे मिलकर जाने की हिम्मत नहीं हुई मेरी। तुम्हारी और मेरी फ्रेंडशिप के बीच मेरा प्यार आ रहा था, मेरा एक तरफा प्यार, ये जानते हुए भी कि तुम तो मुझे सिर्फ अपना बेस्ट फ्रेंड समझती हो। अगर तुमसे अपने प्यार का इजहार भी करता तो अपनी फ्रेंड को खो बैठता। और ये बात भी सच है कि मैं तुम्हें किसी और का होते हुए भी नहीं देख सकता था। मजबूर हूँ मैं। मैंने तुमसे पूछा था ना कि तुम मुझे मिस करोगी तो तुमने कुछ कहा ही नहीं, तो मैं समझ गया कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई फीलिंग नहीं है। आरो को मैंने ऑलवेज अपने बच्चे की तरह प्यार किया, क्योंकि वो इतना प्यारा है कि कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसका डैड क्यों नहीं हूँ, लेकिन मेरी किस्मत में तुम नहीं हो। ये लेटर मैं तुम्हें सुबह ही दे देता, लेकिन तुमसे मिलना तो फिर जाने के बाद दिल नहीं करता, इसलिए कोर्ट के बाहर मुझे रावी मिली, मैंने उसे दे दिया। तुम इस केस को ज़रूर जीतोगी, इस बात का यकीन तो मुझे पहले से ही था, लेकिन तुम्हारे साथ इस जीत की जश्न में शामिल नहीं हो पाऊँगा, क्योंकि आज शाम को मेरी फ़्लाइट है। मैं ऑस्ट्रेलिया हमेशा के लिए जा रहा हूँ। Good bye, sorry and I miss you so much. तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड अयान। अंजलि इस लेटर को पढ़ने के बाद रोते हुए अपनी वॉच की ओर देखते हुए रावी को कॉल करने लगी। रावी कॉल रिसीव करते हुए, हेलो मैम, कांग्रेचुलेसन। वो हड़बड़ाते हुए बोली, रावी क्या तुम्हें पता है अयान की फ़्लाइट कितने बजे की है? हाँ, मैं अभी अभी उन्हें एयरपोर्ट छोड़कर आई हूँ। उनकी फ़्लाइट में अभी तीस मिनट बाकी हैं। हाँ, मैं अभी अभी उन्हें एयरपोर्ट छोड़ कर आई हूँ। उनकी फ़्लाइट में अभी तीस मिनट बाकी है। Okay, thank you so much. इतना कहकर वो कॉल कट करने के बाद वो अपनी कार में बैठकर एयरपोर्ट जाने के लिए निकल पड़ी। आज कार की स्पीड इतनी तेज़ थी कि उसका बस चले तो वो उड़कर अयान के पास चली जाए और उसे रोक ले, लेकिन रोड पर ट्रैफिक जाम की वजह से उसे हर बार रुकना पड़ रहा था। वो अपने आप से, आज ये इतनी ट्रैफिक क्यों है? मैं अगर नहीं गई तो वो हमेशा के लिए चला जाएगा, फिर मैं क्या करूँगी? उसके बिना एक पल भी नहीं रह सकती हूँ मैं। कैसे जाऊँ जल्दी उसके पास? प्लीज़ गॉड हेल्प मी। जब तक मैं ना पहुँचूँ तब तक वो वहीं रहे। ट्रैफिक सिग्नल ग्रीन होने के बाद वो कार की स्पीड और बढ़ाती हुई जा रही थी। लगभग 20 मिनट के बाद वो एयरपोर्ट पर पहुंच गई। अपनी कार से जल्दी से उतरकर वो अंदर जाने लगी। अंदर वेटिंग रूम में बैठा हुआ अयान अपने फ्लाइट के आने का इंतज़ार कर रहा था। इतनी भीड़ थी कि अंजलि अंदर नहीं जा पा रही थी कि अचानक उसे अंजलि की आवाज़ सुनाई देती है, अयान। एक पल के लिए उसे लगता है कि उसके कान बज रहे हैं, इसलिए वो ध्यान न देकर अपने मोबाइल में अंजलि और आरो की पिक्चर को देखने लगा। फिर उसे इस बार अपना नाम सुनाई देता है, अयान तुम यहीं हो ना? मुझे पता है तुम मुझे सुन रहे हो। वो पीछे मुड़कर देखता है तो अंजलि बाहर से उसका नाम लेकर चिल्ला रही थी। वो उसे इस तरह देखकर शॉक्ड हो जाता है और उसके पास आने लगता है। अंजलि दौड़कर उसके पास आकर उसे देखकर रोने लगती है और रोते हुए कहती है, आखिर तुमने मुझे समझ क्या रखा है? इस तरह मुझे छोड़कर कैसे जा सकते हो तुम? तुमने एक बार भी नहीं सोचा कि अगर तुम ऐसे चले गए तो मेरा क्या होगा।
तुम मुझे आज तक नहीं समझ सके अयान। तुम मेरी ज़िंदगी में मेरे दोस्त बनकर आए, लेकिन दोस्ती से बढ़कर तुमने हमेशा मेरा साथ दिया। तुमने ये नहीं सोचा कि मेरे लिए मेरी लाइफ में अगर सबसे ज़्यादा किसी की ज़रूरत है तो वो तुम्हारी ज़रूरत है। क्या तुम्हें मुझे देखकर एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि मैं तुम्हें चाहने लगी हूँ? मेरी लाइफ में मेरा एक ही बेस्ट फ्रेंड काफ़ी है, वो भी तुम। तो फिर मुझे किसी और की क्या ज़रूरत थी? मैं अपने दिल का हाल कैसे बताती तुम्हें कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ? तुम जब चाहे मेरी लाइफ में आ सकते हो और जब चाहे तब जा सकते हो। तुमने मुझे बहुत हर्ट किया अयान। मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम ऐसे मुझे छोड़कर अपने दिल का कैसे बताती तुम्हें, क्योंकि मैं एक लड़की होने के साथ साथ एक माँ भी हूँ, लेकिन तुम्हारे बिना शायद मैं कुछ भी नहीं। आज तक मैंने सिर्फ तुमसे प्यार किया। इतना कहकर वो और रोने लगी। आसपास के मौजूद सारे लोग उन्हीं दोनों को देख रहे थे। अयान उसकी ओर देखते हुए बोला, I am sorry. What? सिर्फ सॉरी? अब भी ऐसे ही तुम रहोगे, कुछ नहीं कहोगे? अयान, क्या मैं सिर्फ तुम्हारा सॉरी सुनने आई थी इतनी दूर तुम्हें रोकने के लिए? वो मुस्कुराते हुए बोला, I I love you Anjali, बहुत चाहता हूँ तुम्हें, मैं ना जाने कब से, लेकिन कहने की हिम्मत नहीं कर सका। तुम्हें नहीं पता मैं किस हालत में था। आरो से दूर नहीं जाना चाहता था, उससे एक स्पेशल अटैचमेंट सी हो गई मेरी। वो उसे गले से लगा लेती है, फिर उससे अलग होते हुए बोली, मैं ये केस जीत गई अयान, आज फिर से हमारी जीत हुई है, तो क्या अब भी तुम जाना चाहते हो? नहीं, अब मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ, जहाँ तुम ले जाओगी मुझे। दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर कार में बैठ जाते हैं। अंजलि कार स्टार्ट करते हुए अपने घर की ओर चल पड़ी। वो घर के अंदर आकर अपनी माँ और आरो को सब कुछ बताती है, जिसे सुनकर आरो खुश हो जाता है। अयान उसे अपनी गोद में उठा लेता है। इधर मीडिया के सारे सवालों का जवाब देने के बाद रेयांश अपनी कार लेकर वहाँ से जाने लगा तो नील उसे रोकते हुए पूछता है, कहाँ जा रहे हो? बस आखिरी बार उसे देखने जा रहा हूँ और अपने बच्चे को भी। नील मुस्कुराते हुए बोला, किस मुंह से जाओगे उसके पास? अपने बच्चे से क्या कहोगे? इन सब से तुम्हारे कैरियर पर क्या असर होगा ये तो तुम जानते हो। कितनी मेहनत लगी तुम्हें यहाँ तक आने में। अगर तुम्हारी फैमिली या फिर किसी को ये सब पता चला तो क्या होगा, तू जानता है ना? हाँ जानता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ एक बार मिलना चाहता हूँ, उसके बाद उन सब के पास कभी नहीं जाऊँगा। इतना कहकर रेयांश अपनी कार में बैठकर अंजलि के घर की ओर चल पड़ा। कुछ ही देर में वो उसके घर के बाहर खड़ा होकर अपने हाथों में रेड रोज की बुके लेकर खड़ा था। वो जैसे ही डोरबेल बजाता है, लेकिन डोर खुली हुई थी। वो अंदर झांक कर देखता है तो अयान आरो के साथ बैठा हुआ था। वो आरो को देखकर मुस्कुराते हुए अपने आप से, ये तो वही बच्चा है जिसे मैंने कोर्ट रूम से बाहर देखा था, ये मेरा बेटा है, ये तो बिल्कुल अंजलि की तरह दिखता है। वो आगे बढ़कर उससे मिलने के लिए अंदर आने ही वाला था कि आरो अयान से, डैड, मुझे पहले से ही पता था कि आप ही मेरे डैड हो, और ये भी कि मम्मा आपको कहीं जाने नहीं देंगी। तभी विद्या जी हंसते हुए बोली, इसे सब कुछ पहले से ही पता होता है, अब गोद से उतर जाओ और अयान को थोड़ी देर के लिए उसे आराम करने दो। अंजलि अपने हाथ में स्वीट्स लेकर आती है, सबको एक एक करके खिलाते हुए फिर वो अयान को खिलाने वाली होती है कि अयान उसके हाथ से लेकर पहले उसे खिलाने लगता है और कहता है, तुमने अब तक मुझसे कुछ नहीं कहा, कुछ कहना था कि ओके बोल देती हूँ, आई लव यू टू। ये सुनते ही Aaro, I love you both so much. ये सब कुछ देखते हुए रेयांश वहीं रुक जाता है और डोरबेल बजाकर बुके को वहीं छोड़कर चला जाता है। अंजलि डोरबेल की आवाज़ सुनकर डोर खोलती है तो कोई नहीं था। बुके देखकर उठाती है और अंदर आती है। रेयांश अपने आप से, आ शायद नील का कहना सच था, मुझे आना ही नहीं चाहिए था। वो अपनी कार में बैठ गया। तभी उसकी मैनेजर जिया का कॉल आता है। वो कॉल रिसीव करते हुए, हेलो, दूसरी ओर से, सर कल से आपकी न्यू मूवी की शूटिंग है, मैं उन्हें मना कर दूँ? नो I am coming. वो कॉल कट करके चला गया। आप सभी लोगों का इस कहानी को इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लिखने और बोलने में कोई त्रुटि हुई हो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही इंटरेस्टिंग कहानियाँ सुनने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.